नमस्कार, Bihar Pe Charcha abhishek tiwary जी के साथ। अभिषेक जी, पिछली चर्चा में और इस चर्चा में थोड़ा कम ही गैप रहा क्योंकि घटनाएं बिहार में इस, इस तरीके से चली हैं और चूंकि जो इंडिया अलायंस और BJP की प्रतिद्वंदिता है वो कायदे से दो ही स्टेट में उसकी परीक्षा है, बिहार और महाराष्ट्र में। बाकी सब जगह क्लियर है कहां पे किस तरीके से होना है, कैसे सेटलमेंट होना है। तो इसलिए बिहार पे बार-बार कुछ ना कुछ चीजें निकलकर सामने आती हैं। पिछली बार आपने बताया था कि किस तरीके से अशोक चौधरी इन सब चीजों को लेकर JDU में टकराव की स्थिति आ गई है। लेकिन इस बीच एक नीतीश कुमार के बारे में खबर आई है साउथ से, और खबर यह है कि पूर्व प्रधानमंत्री hddevegowda ने एक इंटरव्यू दिया है दक्षिण के एक अखबार को, और उस इंटरव्यू में उन्होंने ये कहा है कि नीतीश कुमार जो है वो प्रधानमंत्री बनने की प्रबल इच्छा रखते हैं और पिछले साल अक्टूबर नवंबर तक वो उनके टच में थे और नीतीश का प्लान ये था कि हम एक जनता फेडरल फ्रंट बनाएंगे जिसमें जनता दल से निकले हुए ज्यादातर दल होंगे और वीपी सिंह वाली जो एक तरह से टीम थी, और उनका शायद प्लान ये था कि उसमें कांग्रेस और BJP इनके अलावा जो बाकी दल हैं उन सबसे संपर्क किया जाएगा। और उन्होंने ये भी कहा है देवेगौड़ा ने कि मैंने उन्हें एश्योर भी कर दिया था कि अगर पीएम पद के लिए फेस की बात चलेगी इसमें तो मैं आपको सपोर्ट करूंगा। तो इस बात में देवेगौड़ा साहब की आपको कितनी सच्चाई लगती है और नीतीश कुमार ने क्या वास्तव में ऐसा किया होगा, क्या इसका उनका आधार रहा होगा?
सबसे पहले harshkibaatlive के सभी दर्शकों को प्रणाम, नमस्कार, जय श्री राम। सर झूठ तो नहीं बोलते देवगौड़ा साहब, ये, ये आप भी इतने सीनियर पत्रकार हैं, इतने दिनों से जानते हैं। उनकी राजनीति का स्टाइल जो भी रहा हो, उनकी पार्टी का एक्सेस जितना भी रहा हो कर्नाटक में, अगर हम देखें तो मैसूर कर्नाटक रीजन में सबसे अधिक स्ट्रांग मानी जाती है जेडीएस, किसान वर्ग की पार्टी मानी जाती है, ठीक बात है। उनपे भी एलिगेशंस तुष्टिकरण के लगे, जनता दल से निकले हुए, ये सब बातें ठीक है, लेकिन पक्ष हो विपक्ष हो, ये सब एक बात मानते हैं कि बातें खरी खरी करते हैं और सीधी और सच्ची बात कहते हैं जो उनके साथ हुआ रहता है। अब ये बात उनकी विश्वास तो इस वजह से भी आपको करना पड़ेगा कि इनकी शुरू की यात्रा, हमने इस पर डिस्कस भी किया था, लेकिन अब फिर से करने का समय है क्योंकि ये बड़ी एक्सक्लूसिव और समझने वाली बात है कि क्यों नीतीश कुमार इस वक्त आरजेडी और कांग्रेस दोनों से अब डिस्टेंस बनाने लगे हैं। तो जो राष्ट्रीय जनता दल फेडरल फ्रंट की जो ये बात है, इसको समझने के लिए हमें यह समझना पड़ेगा कि जब वो देवगौड़ा से मिलने गए थे उसके बाद वो कहां कहां गए। उसके बाद उन्होंने यात्रा की, केसीआर से मिले, उसके बाद इमीडिएटली वो नवीन पटनायक से, अब प्रॉब्लम यहीं से शुरू हुआ। केसीआर भी आए थे पटना में, उनका आइडिया था और विजन था कि आरजेडी के साथ अलायंस हो गया है, आरजेडी मजबूर है, अपने बेटे को वो बनाना चाहती है सीएम, तो उसे मुझे पीएम बनवाना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
तो उन्हें पता था कि आरजेडी, उन्हें यह लगा था कि अच्छा, उन्हें यह भी लग रहा था बिहार में वो अच्छी खासी सीटें जीतेंगे, उस पर हम बाद में आएंगे। उन्हें जब ये लगा कि जब नवीन पटनायक को अगर हम खेमे में ले गया है, वाईएसआरसीपी के आ, आ, को लेकर के आ गए और केसीआर को लेके आ जाए और ममता बनर्जी को लेके आए, तो हमारा टेक्निकली कांग्रेस से बेटर अलायंस और बेटर प्रोजेक्शन होगा। उसके बाद वो गए थे अखिलेश यादव से मिलने, और अखिलेश यादव ने सर आपको याद होगा ना नहीं बोला था, तो उनका कॉन्फिडेंस बहुत हाई था। पटना की मीटिंग होती है, पटना की मीटिंग में अगुवाई करते हैं और कहानी सर पटना में ही बदल जाती है, जिसके वजह से ये डिस्टेंस है। और अभी हम बात करेंगे आगे, पटना में ही लालू प्रसाद यादव कहते हैं तुम मम्मी का बात काहे नहीं सुनता है जी, मम्मी का बात सुनो, शादी करो, हम सब बाराती जाएंगे, तुम दूल्हा बनो। अब इस, मैंने उस दिन भी कहा था, इसके राजनीतिक मतलब निकालिए, लालू प्रसाद यादव चार कदम आगे की सोचते हैं। विवाह और दूल्हे की बात नहीं थी, वो प्रधानमंत्री, उनके नेतृत्व में, कांग्रेस के नेतृत्व में ये अलायंस बनेगा, ये उसी की बात थी। और उसके बाद तो आपको देखा कि कर्नाटक में कैसे पोस्टर्स लगे नीतीश कुमार के अगेंस्ट में, सो सब सुनियोजित हो रहा था। और मुंबई में सीट शेयरिंग की बात होनी थी, दिल्ली में होनी थी, वो हुई नहीं। तो ये तमाम जो इंडिकेशन है ना, मैंने पिछली बार भी कहा था कि इंडिकेशंस को हमको फॉलो करना चाहिए। नीतीश कुमार हमेशा कहते कुछ और हैं, बस सिर्फ BJP आज राजी नहीं है, अंतर इतना ही है सर। आज अगर BJP वापस हाँ बोल दे तो अभी बिहार का पूरा पॉलिटिक्स बदल जाएगा, पूरी कहानी बदल जाएगी। बस बिहार का नेतृत्व राजी नहीं हो रहा है। ये आप उस पे आगे प्रश्न पूछेंगे तो हम बताएंगे कि क्या क्या और सिग्नेचर मिल रहे हैं, लेकिन देवगौड़ा का ये बयान बताता है। और जदयू के जो प्रोमिनेंट लीडर्स थे, उसके बाद मीटिंग के बाद आप केसी त्यागी को देखिए, उसके बाद उस वक्त जदयू में जो ललन सिंह थे, उनके नीचे जितने थे उस वक्त उपेंद्र कुशवाहा अलग नहीं हुए थे। इवन उपेंद्र कुशवाहा ने भी कहा कि नीतीश कुमार जो है वो देश का नेतृत्व कर सकते हैं। सो ये बता रहा है कि उन्होंने अपने नीचे के लोगों को बता दिया था कि अब बोलने का समय आ गया है, मार्केटिंग करने का समय आ गया है, हम जा रहे हैं और हमारा देवगौड़ा के पास आश्वासन हो गया है। इनका फेलियर हुआ कि ये नवीन बाबू को मना नहीं पाए, ये इवन चंद्रबाबू नायडू को भी नहीं बना पाए, और पटना में केसीआर के आने के बाद भी केसीआर तैयार नहीं हुए, क्योंकि उनकी अपनी महत्वाकांक्षा, वो भी पीएम बनते हुए स्वयं को देखना चाहते हैं। बस यही वो क्लेश में फंस गए और अब कहानी वही पुनः मुश्को भव की है।
वैसे नीतीश कुमार ने प्लान बढ़िया बनाया था। अब जैसे कि आपने सारी क्रोनोलॉजी बताई कि किस किस तरीके से चीजें चली हैं, सारे दल इन्होंने वही सेलेक्ट किए थे जो वीपी सिंह वाले, मंडल वाले समय की जो निकले हुए दल हैं, चाहे वो नवीन पटनायक हो और या फिर कांग्रेस से निकले हुए जैसे कि ममता बनर्जी हैं या केसीआर हैं, तो उन्होंने सारे दल वही चुने थे।
हाँ।
और निश्चित रूप से उसमें जो मुझे लग रहा है कि जो प्लान उनका रहा होगा, उनका यही रहा होगा कि कांग्रेस को इससे अलग रखते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि अगर कांग्रेस जैसे ही इसमें आएगी तो फिर पीएम फेस पे दावा जो है कांग्रेस का बनेगा, सबसे बड़ी पार्टी वही बनेगी विपक्षी दलों में।
हाँ। एग्जैक्टली
तो ये प्लान उनका निश्चित रूप से रहा होगा। अब ये प्लान बढ़िया था, बढ़िया प्लान बनाया था उन्होंने, और उन्होंने व्यक्ति भी सही चुना था देवेगौड़ा के रूप में।
प्लान सही था, एग्जीक्यूट नहीं हो पाया।
देवेगौड़ा जी की मानते हैं सब लोग, सीनियर मोस्ट हैं, प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, और अगर कहीं पे कलेक्टिव बातें आती हैं, अगर कांग्रेस उस मुद्दे में नहीं है, तो लालू प्रसाद यादव से ज्यादा से शायद देवेगौड़ा की रहती उसमें निश्चित रूप से।
देवगौड़ा जी से उनका ये था ना कि वो शरद पवार तक को मनवा सकते थे, कन्विंस हो जाते शरद पवार।
हाँ। हाँ, ममता बनर्जी को भी वो कन्विंस कर लेते।
अब अब हाँ कर लेते, वो देवगौड़ा जी कर लेते, लेकिन उसमें उसी बयान में उन्होंने कहा है कि फिर पता नहीं क्या हुआ, अक्टूबर नवंबर के बाद वो नहीं आए, तो हमारी बात आगे नहीं बढ़ पाई। अब आप सोचिए कि उन्होंने हाँ भी कह दिया, अक्टूबर नवंबर में ऐसा क्या हो गया? अक्टूबर नवंबर में ही वो फिर वो जो एंट्री और सारी चीजें बदल गई कहानी, और कहानी उसके बाद आपको पता ही है, सारी कहानी बदलते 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 अब कहाँ पहुंच गई। जी
अच्छा, ये जो सुशील Modi हैं, ये इन्होंने एक बड़ा दिलचस्प बयान दिया है कि लल्लन सिंह की वजह से है JDU या तो का विलय हो जाएगा या विलीन हो जाएगा। इस, इसको जरा एक्स, एक्स, का एक्सप्लेन कीजिए कि ये क्या कहना चाहते हैं सुशील Modi.
इनके दो बयान, अब दोनों को समझेंगे तो क्लियर होगा। पहला इन्होंने बयान बयान दिया था कि अगर केंद्रीय कमेटी नीतीश कुमार को केंद्रीय कमेटी नीतीश कुमार को अलायंस में लेती है तो बिहार BJP में बगावत हो जाएगी, पहला बयान। दूसरा बयान इन्होंने कहा कि ललन सिंह के वजह से है, अगर ललन सिंह इसी पर तो या तो विलीन हो जाएगी, या मतलब उन्होंने ये बता दिया, हाँ RJD में विलीन हो जाएगी या बिखर जाएगी।
Are, RJD में विलीन हो जाएगी, RJD में विलीन हो जाएगी।
दोनों ये बात एक दूसरे के कॉन्टेक्स्ट में कही गई है। इसका ये मतलब है जिस राह पे नीतीश कुमार चल रहे हैं, और मैंने पिछला एपिसोड जहां से समाप्त किया था कि ललन सिंह और अशोक चौधरी के बीच की जो टकराहट है, ललन सिंह ऑब्वियसली राजद की तरफ टिल्ट है, अशोक चौधरी BJP की तरफ टिल्ट है। अभी एक और उसी में बयान आपको मिला होगा, एक बहुत कद्दावर एमएलए रहे हैं, उन्होंने एलिगेशंस लगाए हैं अशोक चौधरी पे कि अशोक, हाँ अभी मैं आ रहा था कि उन्होंने एलिगेशंस जो लगाए हैं कि
दर्शन कुमार ने। हम्म। अपने दामाद के अशोक चौधरी अपने दामाद को नवादा से टिकट दिलाना चाहते हैं लोकसभा का। हम्म।
हाँ, अशोक चौधरी अपने दामाद को लोकसभा से टिकट दिलाना चाहते हैं नवादा का। अगर ऐसा है और सब कुछ ठीक है तो आप दस दिन पहले का वो दृश्य याद कीजिए, मीडिया सभी थे और अशोक चौधरी को ललन सिंह को पीछे करके अशोक चौधरी को आगे लाना। अब दूसरा यही से है, आरजेडी नहीं चाहती है कि ये गठबंधन किसी कीमत पे टूटे, क्योंकि लैंड फॉर जॉब इसके बहुत इंपॉर्टेंट इस वक्त निर्णायक मोड़ पे खड़ा है और सत्ता की उनको आवश्यकता है। लेकिन ठीक है, सत्ता की आवश्यकता है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती तो है, ये तो पहले भी मानी थी सर,
हम्म।
ये तो 2015 में भी अलायंस हुआ था और 17 तक चला था, 16 में नहीं गया, 17 में नहीं गया, इस बार जाना पड़ा। और इनका मैसेज देखिए, जब ये किसी की तरफ झुकने लगते हैं तो कैसे देते मैसेज? अटल बिहारी वाजपेयी की समाधि स्थल पे चले गए बिना किसी को बताए, इन्फॉर्म किए, और वहां पे स्टेटमेंट दे दिया, नहीं ये वाली BJP उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन मैं तो भाजपा के उस नायक का सम्मान करता हूं, उनकी आइडियोलॉजी। तो पहला था। उसके बाद ये Amit Shah और सम्राट चौधरी की वजह से मिल नहीं पा रहे थे पीएमओ में, लगातार पीएम से संपर्क हो नहीं पा रहा था, लेकिन वो जी ट्वेंटी में हो गया। दूसरा मैसेज जो उस जयंती पे स्वयं तो गए गए मनवाया, पूरा एक समारोह किया पत्रकारों के साथ, और उसमें तेजस्वी को लेकर के ट्रैप किया। तेजस्वी तो ये ये जो पॉलिटिक्स है ना, मैं मैं बोलता हूं ना कि कब किसको गर्लफ्रेंड बना लेंगे, कब किसको बॉयफ्रेंड बना लेंगे, पता नहीं चलता। वो एक स्मार्ट टेक्निक है इनके पास, तो वो धीरे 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 उधर जा रहे हैं। प्रॉब्लम बस ये है कि BJP बिहार नेतृत्व मान ही नहीं रहा है, क्योंकि उनको पहली बार लग रहा है कि नहीं अब हम सही ट्रैक पे हैं और इसी ट्रैक पे हमें सफलताएं मिलेंगी। इसके दो कारण हैं। बिहार में रिसेंटली लोकल news एजेंसियों के भी सर्वेज हुए हैं और दूसरों के, उन्होंने सबने BJP को अधिक और अच्छा एज दिया है, NDA को एज दिया है। तो उन्हें यह समझ में आ रहा है कि अब नीतीश कुमार का डाउनफॉल शुरू है और इस वक्त उनको अपने साथ लाना ठीक नहीं है। लेकिन पता नहीं narendra modi या फिर केंद्रीय कमेटी में कुछ लोग हैं जो चैनल्स ओपन रखे हुए हैं और इसी वजह से ये सारी चीजें उड़ रही है।
हम्म। अच्छा, ये थोड़ा सा इसके बारे में तो बताइए आप विस्तार से। यही जो सुदर्शन कुमार ने आरोप लगाया कि ये अपने दामाद को अशोक चौधरी दिलाना चाहते हैं, क्या अशोक चौधरी का एंगल क्या है, क्या उनके मन में क्या चल रहा है, वो क्या करने वाले हैं, या वो भी ऐसी है कि दोनों तरफ अपना वो लेके चल रहे हैं?
नहीं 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 अशोक चौधरी का एंगल वहां से आ, मैंने बताया था ना कि वो जो आ, सनातन विरोधी वाला बयान हुआ था, तो उस पर उन्होंने कहा था कि देखिए ये JDU की लाइन नहीं रही है, नीतीश कुमार की लाइन नहीं रही है और ना जदयू के कोर वोटर की ये लाइन है।
हम्म।
अगर हम इस लाइन पे आगे बढ़ेंगे तो हमारा जदयू का पर्सनल नुकसान ज्यादा होगा, आरजेडी का नहीं होगा, क्योंकि आरजेडी का कोर वोटर जो है माई समीकरण है और माई समीकरण को इससे असर नहीं पड़ता, लेकिन आपका लव कुश समीकरण प्लस वाई एम समीकरण है, तो एम समीकरण का तो चल जाएगा, ठीक है, अगर आप बहुत, लेकिन आपका इस चक्कर में लौकुश समीकरण तेजी से टूट रहा है।
हम्म।
और हमको ये नहीं भूलना चाहिए कि सम्राट चौधरी और हमारे पास जो है उपेंद्र कुशवाहा अब नहीं है, और वो दोनों NDA में है, और जिस वजह से आपका समीकरण पहले से ही टूट रहा है। और ऐसे में जब narendra modi इन सब चीजों को Elections के समय पिच करेंगे तो हमारा नुकसान जदयू का अधिक होगा और जदयू पार्टी अंततोगत्वा समाप्त होने की तरफ बढ़ेगी, क्योंकि ये 2024 में हार के बाद जो है शायद आरजेडी वो भी एक्सेप्ट ना करे कि अब तुम सीएम हमारे साथ रहोगे, क्योंकि जदयू को एहसास हो जाएगा कि इनके पास वो शायद संगठन, वो शक्ति नहीं रही। तब हम क्या करेंगे, तब हमारा कैडर क्या करेगा, इस बात पे बहुत। और, और क्या है कि ललन सिंह आ, माने जाते हैं जदयू की, आरजेडी की तरफ टिल्ट, उन, उनके समर्थकों का उनका ये कहना है कि भाई इस पे उन्होंने कहा कि इस पे जब तक अभी नीतीश कुमार ही कुछ नहीं,
ललन सिंह तो, तो आरजेडी की तरफ हो गए, अशोक चौधरी BJP की तरफ जाना चाहते हैं, नीतीश कुमार को पता नहीं क्या करना चाहते हैं।
वो तो
तो JDU का तो बंटाधार मुझे लग रहा है होने वाला है एक आध साल के अंदर, बिल्कुल पूरी तरह से खत्म होने वाली है अगर ये देखा जाए तो।
देखिए 2024 का चुनाव जदयू के लिए बहुत निर्णायक समय है। अगर 2024 के चुनाव में एक्सपेक्टेड लाइन पे जो सर्वेज कह रहे हैं सभी, जितने सर्वेज हैं, एक तो सर्वे नहीं, अब तक लगभग 4-5 सर्वे आ गए हैं, अगर 25 से 28-29 सीट के बीच का ये रेंज है, इसके बीच अगर NDA परफॉर्म करती है और जदयू लेस देन 4 जीतती है, तब जदयू के लिए ये बहुत बुरा समय शुरू होगा। वो इसलिए क्योंकि वो चंद्रबाबू नायडू बनते दिखे, उसका कारण है सर, तब 2025 में उनको सीएम पद के लिए कभी नहीं आरजेडी स्वीकार करेगी, क्योंकि उनको पता चल जाएगा कि आपका वोट बैंक जो है अब वो टूट चुका है। और अंत तो देखिए होता क्या है कि आपको पता नहीं चलता कि आप कितने ब्लंडर्स एक साथ कर रहे हैं और उसका एंटी इनकम्बेंसी कहां पहुंच रहा है, ये उनको पता रहता है जो ग्राउंड पे रहते हैं। देखिए सम्राट चौधरी के ऊपर जो वो हमलावर है उसका एक और कारण है, उनके रिलेटिव की हत्या में उनका नाम आया था, तो उन्होंने कहा है कि अब नाम हटवा लिया है जदयू से तो अब BJP की तरफ जाना चाहता है। ये गलत है। अशोक चौधरी, सॉरी सम्राट चौधरी बोल गया, अशोक चौधरी पहले भी कांग्रेस में थे, वो BJP में नहीं थे। ये बात समझना पड़ेगा कि वो BJP माइंडसेट के नहीं है, लेकिन अशोक चौधरी को ग्राउंड का पता है, वो देख रहे हैं, चूंकि नीतीश के वो निश्चित रूप से निकट है और बहुत निकट है, वो देख रहे हैं कि जदयू की भलाई एक्चुअली में ललन सिंह की विचारधारा के साथ नहीं है। जो ललन सिंह अभी करा रहे हैं जदयू के साथ, वो पूरी की पूरी पार्टी डिस्ट्रॉय की जा रही है। मेरे पास कंफर्म सोर्सेज हैं कि अशोक चौधरी ने सुझाव दिया है कि वापस BJP में जो चले गए हैं आरसीपी सिंह, उनको वापस बुलाइए, आप मुझे मत कोई नेतृत्व दीजिए, लेकिन जदयू पार्टी को बचाइए और आरसीपी सिंह को बुला करके आप वापस देने दीजिए लवकुश समीकरण का, अगर आप मतलब लवकुश समीकरण से ही आप चाहते हैं तो, लेकिन पार्टी को बचाना आवश्यक है। और कहा जा रहा है कि नीति
उपेंद्र उपेंद्र कुश, उपेंद्र कुशवाहा को वापस बुलाने की बात नहीं कह रहे कि उपेंद्र कुशवाहा को बुला लो।
नहीं नहीं, उपेंद्र कुशवाहा ने अलग बयान दिया है कि नीतीश कुमार को जब भी मेरी आवश्यकता पड़ेगी मैं अपना खून देने को भी तैयार हूं, आरजेडी के विरोध की मैं राजनीति करता हूं। ये दोनों समझने की बात है। और कहा जा रहा है, जो जदयू के मेरे ठीक ठाक सोर्सेस, उन्होंने कहा कि अशोक चौधरी के सुझाव उनको ज्यादा अच्छे लगे और ये अब विदित हो रहा है धीरे धीरे कि ललन सिंह और नीतीश की दूरियां बहुत तेजी से बढ़ रही हैं। अब ये कहाँ जाएगी अगले एक डेढ़ महीने में, क्या होगा पता नहीं। लेकिन आपने एक जो बात बोली थी सर, ठीक है, केंद्रीय नेतृत्व बिहार नेतृत्व को छोड़ दें, लेकिन एक सेकंड के लिए हम इस फैक्टर को सोचे कि तेजस्वी वो चिराग पासवान को narendra modi मना देंगे, वो फोर प्लस फाइव दे देंगे या फोर प्लस वन दे देंगे, फाइव प्लस वन दे देंगे, हो सकता है जदयू दस पे ग्यारह पे भी मान जाए। उपेंद्र कुशवाहा माने माने, उनको कोई दिक्कत नहीं, अगर आरजेडी विरोध की नीति है उनको दो सीट चाहिए होगा वो दे देंगे। BJP सत्रह पे थी, सत्रह पे लड़े। प्रश्न यहाँ पे बड़ा गंभीर है सर, अगर ये हो जाता है जैसा कुछ लोग चर्चा कर रहे हैं, तब तो पूरा का पूरा ये जो इतना पैसा खर्च करके चार पांच मीटिंग इन्होंने किया है इंडिया अलायंस का, जिसने शुरुआत किया वही अगर BJP में चला जाएगा तो इसका एक जो साइकोलॉजिकल वारफेयर जिसको कहते हैं हम आजकल सोशल मीडिया में, उसका कितना गंभीर इंपैक्ट होगा ये समझना, और ये अपने आप में रिसर्च का विषय होगा मेरे लिए भी, मेरी टीम के लिए भी, कि उसका कितना अधिक इंपैक्ट होगा। और शायद वही Amit Shah और narendra modi शायद ये भी हो सकता है चाहते हो इस वजह से, लेकिन अब बिहार की नेतृत्व मान नहीं गई। जी
तो इंडिया अलायंस के बारे में तो सबसे पहले रिसर्च यही होनी चाहिए कि ये कल्पना हुई कैसे कि ये सब लोग साथ आ सकते हैं, कि ममता और अधीर रंजन चौधरी भी साथ आ जाएं, केजरीवाल और राहुल गांधी एक एक साथ एक टेबल पे बैठने लगे, ये पॉसिबल ही नहीं है। ये कैसे हो जाएगा, ये संभव ही नहीं है। शिवसेना और एनसीपी एक साथ आ जाएं, ये तो सबसे पहली रिसर्च तो इस पे ही होनी चाहिए कि ये, ये आखिरकार संभव होगा तो कैसे होगा, ये तो बाद की बात है। मुझे तो पता नहीं क्यों लगने, मुझे तो अब ये लगने लगा है कि ये धीरे धीरे जो है ये इंडिया अलायंस केवल नाम का रह जाएगा, ये यूपीए थ्री बन जाएगा और कुछ ज्यादा नहीं बनता नजर आ रहा।
सर, मैं बात, हाँ मुझे भी यूपीए यूपीए थ्री इसलिए लग रहा है क्योंकि आप दूसरे स्टेट्स की बोल रहे हैं, मैं तो एक आश्चर्यजनक चीज बिहार में देख रहा हूं।
हम्म।
लेफ्ट और कांग्रेस का अलायंस कैसे, देखिए लेफ्ट और कांग्रेस बिहार में विचारधारा के हिसाब से जो जो कांग्रेस में इस वक्त नेता है और जो लेफ्ट में नेता है वो विचारधारा से सेम नहीं है सर।
हम्म।
आप, आप ठीक है, कन्हैया आ गया उधर पे तो कन्हैया को बिहार में तो रखा नहीं, उनको बाहर ही भेजा, तो प्रेमचंद मिश्रा को मान लेते हैं, बिहार के बड़े नेता रहे हैं।
ब्राह्मण आदमी है। और लेफ्ट का सुबह चाय के साथ ही, चाय बिस्किट के साथ काम है, वो ब्राह्मण को गाली देने से शुरू होती है। वो उसका, वो उस, उसके जिन में है, वो क्या करे, वो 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 नहीं, वो सामंतवादी विचारधारा पे आती है। रवीश कुमार के भ्राताश्री वो कांग्रेस से दो बार विधानसभा का चुनाव लड़ चुके हैं और भूमिहार। कितनी असहज स्थिति है मैं वो बता रहा हूं। कांग्रेस और वामपंथ के मिलन का मतलब एक साथ कई सीटों पे भारी घमासान। कैमूर, मतलब कैमूर में लोकसभा नहीं है, मतलब मैं पूरा डेमोग्राफी के हिसाब से बोल रहा हूं। कैमूर, जमुई मुंगेर बेल्ट, बेगूसराय बेल्ट, और यहां आपको आठ लोग, ये देखना जरूरी है कि इसमें उन्होंने कहा है कि कांग्रेस से उनको कम सीट एक भी मंजूर नहीं है। अब इस अलायंस में वेटेज वो चाहती है कांग्रेस से एक मतलब बराबर सीट या उससे नीचे बात नहीं बनेगी, और यही बिहार के अलायंस को तोड़ रहा है। कांग्रेस लेफ्ट को लेकर के बहुत असहज है, वो कई बार कह चुकी है कि ये नहीं चलेगा। आपने बेगूसराय में जबरदस्ती हमारे साथ की, तो चलो भाई बेगूसराय में हमने अपने स्टार को त्याग दिया, कन्हैया को। कन्हैया को इस वक्त बहुत वेटेज मिलने लगा है, वो भूमिहार जाति से हैं सर, और बेगूसराय से वो चुनाव लड़ने का उनका एकमात्र कारण उनकी जाति है सर। लोग कुछ भी कहें कि सामाजिक न्याय के वाले हैं,
बकवास है वो सब जातीय समीकरण की वजह से ही गया था वो। हम्म।
हाँ, तो भूमिहार अगर वो नहीं होते ना, अगर कन्हैया कुमार को इतना ही कॉन्फिडेंस था वामपंथ से तो लड़ लेते कहीं और इस जगह से। अब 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 आरा की लोकसभा की कहानी बता रहा हूं सर। लेफ्ट के राजू यादव, उन्होंने अच्छी टक्कर दी थी, लेकिन आर के सिंह हैवी वेट हैं और वहां पे राजपूतों का बोलबाला है, समीकरण अलग है, तो लोकसभा में डेढ़ लाख वोट का भी बिहार में काटना मुश्किल है क्योंकि पॉपुलेशन बहुत डेंस है। तो डेढ़ लाख वोट ठीक ठाक वोट है, उसको का, काट के पाट पाना आसान है, लेकिन वो थे लेफ्ट के। अब वो सीट कह रहे हैं लोग कि जदयू को चली जाएगी और वहां से कोई राजपूत उतारा जाएगा, ये लेफ्ट को मंजूर नहीं है। बोला अगर आरा में हम राजू तिवारी जैसे अपने, सॉरी राजू यादव जैसे अपने हैवीवेट को नहीं बचा सकते तो हमारा इस अलायंस में रहने का क्या मतलब है। तो हम सीटों के हिसाब से अगर देखें तो ये अलायंस अभी मुझे टूटा हुआ लग रहा है। 2024 तक तो लग रहा है कि आपस में तलवार खींच के जो आखिर में बचेगा वो शहंशाह बचेगा।
अच्छा, जैसे JDU में इन फाइटिंग की बहुत खबरें हैं, वो जो चेतन आनंद वाला मामला है वो भी थम नहीं रहा है। आज तो तेजस्वी का मैं स्टेटमेंट पढ़ रहा था, तेजस्वी ने कहा कि अरे भैया पब्लिक में ये सब बातें कहने की क्या जरूरत थी। मेरे ख्याल में वो ये कहना चाहते थे कि भाई अकेले में बैठ के बात कर लो आपस में, लेकिन चेतन आनंद ने इसका जो है पब्लिकली इसका क्यों विरोध किया, ये मेरी समझ में नहीं आया कि अगर मनोज झा से कोई दिक्कत थी उनके बयान से या कुछ भी, तो वास्तव में पार्टी के लेवल पर ही बात होती, लेकिन वो पब्लिकली उसका विरोध करके ये क्या दिखाना चाहते हैं कि हम राजपूतों के बड़े नेता हैं, हम पार्टी लाइन से अलग जाके राजपूतों के बड़े नेता हैं, क्या ये कहना चाहते हैं वो?
आरजेडी प्लान बी पे काम कर रही है कि व्हाट इफ नीतीश चला जाए, तब हमें आवश्यकता होगी ऐसे लोगों की जो देखिए कास्ट को तो मैं हिंदुओं को तो कास्ट में बांटना है, लेकिन कास्ट के उस फैक्टर को बांटना है जो सबसे ज्यादा इंपैक्ट रखते हैं हिंदुत्व पॉलिटिक्स को लेकर।
हम्म। हम्म।
ये आप समझ रहे रहे सर, राजपूत और ब्राह्मण की लड़ाई के जो इस इसमें सोशल मीडिया पे देखिए, आपको झा टाइटल वाले और राजपूत टाइटल वाले एक दूसरे के साथ गाली गलौज करते हुए नजर आने लगे हैं। खास करके मिथिलांचल के आप जो पेजेस पे जाएंगे, मैं चूंकि इन सबको पे एक्टिव रहता हूं, मैं देखता हूं, तो मैं उस बेवकूफी के स्तर को समझता हूं कि जो राजद चाहती है उसमें सक्सेसफुल है। अब इस कल्पना को थोड़ा सा हम ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में सीट के हिसाब से देखें, पूरा तिरहुत प्रमंडल प्लस सीमांचल, और BJP की हालत खराब हो जाएगी अगर ये चीज आ जाता है, क्योंकि जो वो इफेक्टेड एरिया है, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, मधुबनी, भागलपुर, पूर्णिया, कटिहार, अररिया, सुपौल, ये शिवहर, आप समझिए सर पूरा एकदम बेल्ट चला जाएगा। तो लालू यादव को पता है कि इन दोनों की लड़ाई बहुत सटीक उन्होंने करवाई, और ये सिर्फ अगर इतने ही बड़े क्षत्रिय, इतना ही अपमान हुआ तो अब तक टिके क्यों है पार्टी में भाई, इस्तीफा दे देते, वो तो नहीं हो रहा है। और एक और चीज है इसमें कि उनको ये लग रहा है कि अभी ये सब करा, लेकिन मुझे लग रहा है थोड़ा पहले करा लिया आरजेडी। आरजेडी को ये कराना भी था तो चुनाव के समय कराते तो अधिक इंपैक्ट होगा, क्योंकि फिर मोदी रैली में आएंगे, योगी रैली में आएंगे, हिंदुत्व के पिच पे बैटिंग होगी। अब इनको ये समझ ही नहीं रहा है कि आज के समय में जो राजपूतों के सबसे बड़े देश में किसी जमाने में हुआ करते होंगे राजनाथ सिंह, लेकिन बिहार के संदर्भ में और पूर्वांचल के संदर्भ में तो मैं कोरे कागज पे लिख सकता हूं, योगी से बड़ा कोई, ठीक है वो संत है, लेकिन उनको राजपूत पोस्टर बॉय बनाने वाला विपक्ष ही है।
योगी। हम्म।
उन्होंने कभी नहीं कहा कि वो राजपूत समुदाय के हैं, लेकिन वो विपक्ष उनका वास्तविक नाम बुला बुला करके उनको पोस्टर बॉय बनाने वाला है। और राज बिहार में भी
यूपी में यूपी में ऐसा कोशिश की थी प्रियंका गांधी ने, अजय सिंह बिष्ट कहना शुरू कर दिया था, उन्हें इस तरह से कहना शुरू कर दिया था, सीधे नाम लेने लगे।
नहीं नहीं बिहार में भी तेज, ते, ते, तेजस्वी और इन लोगों के परिवार लोगों ने भी शुरू किया था। तो सबसे बड़े पोस्टर बॉय हैं वो।
हम्म।
BJP के लिए जब वोट मांग देंगे तो क्या वो विवाद रह जाएगा, टिकेगा?
आर के सिंह जब वोट मांगेंगे तो ये विवाद कहाँ रहेगा? इसलिए मुझे लगता है कि प्लानिंग सही थी, एग्जीक्यूशन के लिए थोड़ा अर्ली हो गए हैं, क्योंकि ये विवाद पंद्रह दिन बीस दिन और चलेगा। दूसरी राजनीति
नहीं, इसमें इसमें तो तेजस्वी ने तेजस्वी ने ये भी तो कह दिया कि जहां तक राजपूतों की बात है, हम तो अर्जुन सिंह और वीपी सिंह उन सबकी उस जनरेशन के लोग हैं, और आज की तारीख में सबसे ज्यादा एमएलए और एमएलसी राजपूत तो हमारे ही हैं, आरजेडी के ही हैं।
बस बस वही बस वही बात है कि वो नहीं नहीं ये बिल्कुल सही उन्होंने सटीक बयान दिया है कि वो ये बताना चाहते हैं कि राजपूतों का वो कितना सम्मान करते हैं और उधर ब्राह्मण भी लगे हुए हैं, तो वो बैलेंस करना चाहते हैं कि राजपूत वोट उधर आए।
हाँ।
वो एकदम एकदम फिक्स्ड पैटर्न पे वो जो मास्टरमाइंड,
तेजस्वी तेजस्वी का बयान ये जो है बड़ा पढ़े लिखा वाला है। उन्होंने कहा कि देखिए मनोज झा जो है वो प्रोफेसर हैं और बच्चों को पढ़ाते हैं। ये भी पता है तेजस्वी को कि प्रोफेसर बच्चों को पढ़ाता है, पूरा ज्ञान दिखा दिया इसमें उसने अपना।
हाँ हाँ ये
और ये जो वाल्मीकि वाली बात कही थी, उन्होंने कहा कि आज के संदर्भ में उसको उन्होंने कोट किया था, कोई राजपूत कम्युनिटी पे उन्होंने कमेंट नहीं किया था।
हाँ देखिए
<laughs>
देखिए मैं तो एक ही बात जानता हूँ कि सबसे अच्छा बयान उनके बड़े भाई ने दिया है जो ट्वेल्थ पास हैं। उनसे पूछा गया कि ठाकुर, तो बोले हम तो एक ही ठाकुर को जानते हैं वृंदावन वाले, दूसरा तो कोई ठाकुर हम जानते नहीं, और सारी जमीन उन्हीं ठाकुर की है।
वो तो साइकिल चलाते हुए चले जाते हैं ना वृंदावन।
तो वो तेज प्रताप यादव ने जो बात कही है, मुझे लग रहा है ज्यादा मैच्योर बात कही है, शायद तीन क्लास चार क्लास ज्यादा पढ़े हैं तो उसका भी कारण है कि ये बात तो ठीक है कि वो एक ही जिस ठाकुर को जानते हैं, सारी भूमि जो है उन्हीं उसी ठाकुर भगवान श्री कृष्ण की है, वृंदावन वाले की है।
उन वो तो अंतिम सत्य कह दिया उन्होंने, तो बिल्कुल अंतिम सत्य दे दिया।
उन्होंने अंतिम, देखिए अब ये अध्यात्म की तरफ चले गए सर, ये अध्यात्म वाली बात हो गई
हाँ, अध्यात्म की तरफ चले गए। हाँ। अच्छा, ये जो मामला चल रहा है इसमें महिला आरक्षण वाला, हमारी शो से पहले भी चर्चा हो रही थी। अब्दुल बारी सिद्दीकी हैं जो इनके एमएलसी हैं नीतीश के, उन्होंने कहा है कि अब संसद में जो है बॉब कट और लिपस्टिक पाउडर वाली महिलाएं आएंगी, आम जो महिलाएं हैं वो तो भूल ही जाएं कि उनका कोई वहां पर अब वजूद रहने वाला है।
जी।
तो मुझे लगता है कि उनके अंदर कहीं शरद यादव की आत्मा तो नहीं आ गई।
नहीं नहीं, शरद यादव की नहीं, कमाल की बात यह कि ये लिबरल सेकुलर गैंग के बड़े फेवरेट नेता हैं और इन्होंने अपना निकाह भी दूसरे धर्म की महिला के साथ किया है।
अच्छा,
ये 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 लिबर्टी की पहचान होती है सेकुलर लिबरल गैंग की वजह से, लेकिन हमारे हिसाब से कुछ और पहचान होती है। खैर उस पर हम
इनकी इनकी पत्नी हिंदू है।
हाँ, तो उस आप आप नहीं है सर, वो तो निकाह निकाह एक कॉन्ट्रैक्ट होता है ना, निकाह में वो पहला कॉलम ये होता है कि आप कि आप आप जो है रिलीजन जो है बदलेंगी, वो बात की बात है।
अच्छा, क्या वो कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो चुका है?
तो खैर अब्दुल बारी सिद्दीकी बिहार के बड़े नामी गिरामी नेता हैं, इसमें कोई संदेह। लेकिन आपको याद होगा कि सर हम महिला आरक्षण बिल पे चर्चा कर रहे थे तो मैंने कहा था कि इस बिल से जो सबसे असहज स्थिति उत्पन्न होने वाली है वो दो पार्टी की, समाजवादी पार्टी की और आरजेडी की, और यही दोनों उस बिल के आलोचना में भी थे 2010 में भी। देखिए आरजेडी,
नहीं, लालू मुलायम ने तो धरना दिया था parliament के अंदर जब ये बिल राज्यसभा से पास हुआ था।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं वही कह रहा हूँ। देखिए आरजेडी के अगर आप बेस में जाएंगे तो आरजेडी के बड़े नेता के आप जब बात करते हैं तो चलिए एक तो आपने अब्दुल बारी सिद्दीकी, मनोज झा की आप बात कर लेते हैं, लालू यादव, तेजस्वी यादव, तेज प्रताप की बात करते हैं। क्रिमिनल्स में बात करेंगे तो आप बात करेंगे कि भाई शहाबुद्दीन, अब तो मजबूरी में शहाबुद्दीन की वाइफ को टिकट मिला ना, रीतलाल यादव की बात करेंगे आप, इसी प्रकार के नेता है ना। या आरजेडी के एमएलसी जो राधाचरण सेठ थे, जो ED उनको और उनके बेटे को टांग के लेके गई, जेल में भेज दिया, तो यही तो नेता है।
हम्म, हम्म।
आप मुझे वो बताइए या दर्शक ये बताए कि उनकी कौन सी ऐसी तेज तर्रार महिला नेता है, मीसा को छोड़ के, क्योंकि वो तो लालू परिवार से हैं, जो तेज तर्रार नेता है, या राबड़ी देवी को भी छोड़ देते हैं, जो पूरे सदन को हिला के रख, स्मृति ईरानी के लेवल का
मैंने तो मैंने तो मीसा को भी कभी बोलते नहीं सुना, मैं तो कभी सुनता नहीं हूँ मीसा को, मुझे तो लगता नहीं उसे कुछ पता आता है।
नहीं सर, वो डॉक्टर है ना, वो अलग ढंग से उसने डॉक्टर,
नहीं, डॉक्टर होगी, लेकिन parliament में मैंने अभी पिछले जितने भी parliament के सेशन हुए हैं राज्यसभा के, मैंने कभी मीसा भारती को बोलते सुना ही नहीं है, वो तो बोलती नहीं है कभी। कहाँ बोलती?
आप समझे नहीं सर मेरा तंज, आप मेरा, आप मेरा तंज नहीं समझे।
मनोज झा ही बोलते हैं।
वो जिस प्रकार से डॉक्टर
नहीं, मैं तंज समझ गया हूँ, मैं आपका तंज समझ रहा हूँ, लेकिन मैं ये भी समझ रहा हूँ कि आ, भाई राज्यसभा में जो एलिट क्लास है, एक जिसे कहते हैं ना कि ये एल्डर्स हाउस कहा जाता है, तो उसमें तो जो अच्छे वक्ता होते हैं उन्हें रखा जाता है। मनोज झा को क्यों रखा हुआ है? कोई मनोज झा से कोई बड़ा, मुझे नहीं लगता कि कोई जातीय समीकरण उनका समर रहा है। वो तो दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं, दिल्ली में रहते हैं, बिहार से मतलब भी नहीं है मनोज झा का, तो केवल इसलिए तो रखा है कि आरजेडी की एक पहचान बनी रहे और आरजेडी की तरफ से पक्ष रखने वाला कोई पढ़ा लिखा आदमी सदन में भी हो। मीसा भारती तो वो काम भी नहीं कर पाती, फेल है पूरी तरीके से।
नहीं कर ही नहीं सकती ना। अब आप ये समझिए कि इसी बेटी के लिए रामकृपाल यादव का इन्होंने बहिष्कार कर दिया। सो, ये एक जो परिवारवादी पार्टी है वो भी परिवारवादी और मर्द प्रधान मानसिकता वाली जो पार्टी है उसके लिए बहुत ट्रबल है, क्योंकि आप अब हर जगह वो देखेंगे कि फिर वो आरक्षण लागू हो जाएगा तो आपको उतने क्रिएट करने पड़ेंगे सीट्स, और वो कहां से करेंगे, क्योंकि फिर तो आरजेडी टूटे, उसका कोर आइडियोलॉजी शिफ्ट हो।
हम्म। अब्दुल बारी सिद्दीकी देखिए, अब्दुल बारी सिद्दीकी की बात थी, उस वो जो चल रही थी, वो वो उनका ये बयान जो था, वो कहाँ से उनकी उपज हुई, क्या दिमाग में आया उनके अचानक ही, क्या हुआ?
नहीं नहीं, वो तो आपने ठीक कहा कि शरद यादव की आत्मा घुस गई होगी जो भी। नहीं, अगर अब्दुल बारी सिद्दीकी जिस कम्युनिटी से आते हैं, क्या वो कम्युनिटी कहता है कि रूरल मुस्लिम लड़की होगी? इन्होंने रजिया सुल्तान को नहीं बनने दिया, चार साल से ज्यादा उसको मार दिया, जबकि वो कैपेबल थी। सो, जो माइंड
और सिद्दीकी बड़े पढ़े लिखे मुसलमान माने जाते हैं, मुसलमानों में बहुत अच्छे सुशिक्षित होते हैं, बेटियों लड़कियों को भी पढ़ाते हैं और अच्छे लोग माने।
सर पढ़ गजब बात करते हैं सर, ये पढ़ा लिखा मुसलमान क्या होता है सर? मेरे हिसाब से पढ़ा लिखा मुसलमान तो आईआईटीएन था वो, वो नहीं आईआईटीएन से ज्यादा पढ़ा लिखा था वो जो आ, जिसने ट्विन टावर गिरवा दिया था। पढ़ा लिखा क्या होता है? पढ़ा लिखा तो शहाबुद्दीन भी था, लोग कहते हैं दिन रात हाथ में दो किताब लेके चलता था।
तेजाब से नहला दिया।
अब शहाबुद्दीन शायद शहाबुद्दीन शायद एमए पास था मेरे ख्याल में।
पढ़ा लिखा मैं मानता नहीं, मैं मैं वही कह रहा हूँ, ये मैं पढ़ा लिखा कॉन्सेप्ट में ही नहीं मानता हूं मैं, वो सब वो सब कुछ नहीं होता। ये जो विचारधारा है वो इंपॉर्टेंट है और आपको सेंस करने के लिए उसके फंडामेंटल में जाना होगा, और फंडामेंटल उनका जो कहता है वो बहुत कॉन्सेप्ट क्लियर है, इसलिए वो बयान है। लेकिन इंपॉर्टेंट ये नहीं है सर, ये जितने महिला एक्टिविस्ट और फलाना ढिमकाना थे, जैसे आपकी फेवरेट कैरेक्टर तू, तू झूठी में मक्कार, उसका आपने स्टेटमेंट सुना? आप सुप्रिया सिनोद का देखिए, मैं कल मैं गया, गया था इन लोगों के टाइमलाइन पे, प्रियंका चतुर्वेदी, भाई उसने तो लिटरली डिफेंड ही कर दिया। मतलब ये कमाल के लोग हैं इस देश में, जो ये इंडिया अलायंस बना है, ये बयान कल्पना के बाहर के अगर कोई गलती से BJP वाला दे गया होता, वो नहीं देगा ठीक है, लेकिन दे गया होता तो अब तक ये बात यूएन तक पहुंची होती। ऐसे कैसे? लेकिन उनकी तरफ से देखिए एकदम पूरा गैंग, आरफा खानम शेरवानी से लेकर के पूरा ये बिंदी गैंग सब चुप है, क्योंकि जिन्होंने दिया है वो उनके लिए परम आदाब वाला कॉन्सेप्ट है, यहाँ पूजनीय नहीं लगाऊंगा, वो तो आदाब करके निकल जाती हैं। तो जो सजदा करने का है वो लोग कहाँ से बोलेंगे? लेकिन ये सारी चीजें लॉन्ग टर्म में बिहार में डेंट करेगी, क्योंकि आपको इस बयान का एक और मतलब समझना होगा। नीतीश कुमार का एक सबसे बड़ा साइलेंट वोटर जो है वो महिला मानी जाती है, जैसे मामा की महिला मानी जाती है।
हम्म।
अब इस बयान का कितना इंपैक्ट होगा ये नीतीश कुमार समझ सकते हैं। और इसीलिए मैं कह रहा हूं ना कि वो जो डिस्टेंस है ना वो हर दिन बढ़ता जा रहा है, वो बस डिस्प्रेशन है। अब वो बिहार मान जाए तो बस अगले दिन यहाँ पे खेल हो जाएगा।
कुल मिलाकर यही है कि नीतीश कुमार की सबसे ज्यादा मुश्किलें इस समय बढ़ी हुई हैं और मजबूरी में वो RJD के साथ हैं।
जी
RJD बी प्लान अपना तैयार कर रही है कि अगर नीतीश साथ छोड़ते हैं तो क्या होगा। इसके अलावा आज हमने चर्चा इस बात पर भी की कि जो देवेगौड़ा हैं उन्होंने आज पोल खोल दी नीतीश की और कह दिया कि साहब ये तो पिछले साल पीएम बनने के लिए मेरे पास आए थे, फिर पता नहीं कहाँ गायब हो गए। और दूसरी ओर JDU में इन फाइटिंग इस तरह इस कदर बढ़ गई है कि कुछ लोग BJP से टिकट मांगने लगे हैं, कुछ लोग पार्टी के एक हिस्से को लेकर RJD में विलय करने की तरफ चल पड़े हैं, और इसमें लल्लन सिंह और नीतीश कुमार का जो आपस का टकराव है वो एक मेन फैक्टर इसमें बताया जा रहा है। तो ये आज के शो का निचोड़ हुआ।
जी
चलिए, बढ़िया चर्चा हुई, दिलचस्प और डेप्थ चर्चा हुई बहुत मुद्दों पर। आप तो बड़ी लंबी चौड़ी लोकसभा सीटों का एनालिसिस सब कुछ समावेशित कर देते हैं और देखते हैं अगले सप्ताह तक क्या इसमें डेवलपमेंट होते हैं।
जी
आप हमारे साथ संपर्क में बने रहिए और हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद।
धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार, जय श्री राम।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए Bell Icon को प्रेस करें।